नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका kundli tv के शो पंडित जी कहें में। चलिए स्वागत करते हैं आचार्य kamalnandlal जी का। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी बोलते हैं। कहते हैं कि इसका श्राद्धों में बहुत महत्व है। क्या महत्व है, क्या मुहूर्त है, क्या पूजा विधि है, पंडित जी से हम जानते हैं।
नेहा, बहुत अच्छा टॉपिक उठाया है। देखिए, पितृपक्ष चल रहा है और ये वो समय है पूरे साल में, वो जो सोलह दिन है जब हम पितरों को, आए हुए पितरों को हम अपने घर उन्हें बुलाते हैं, उनके लिए भोज करते हैं और कोशिश ये करते हैं कि अगले साल तक उन्हें सब कुछ मिल जाए।
जी। जी।
इसी के अनुरूप हम तर्पण भी करते हैं, श्राद्ध भी करते हैं, उनके निमित्त बहुत सारे उपाय भी करते हैं।
जी।
इंदिरा एकादशी एक खास मौका है। एक तो एकादशी का जो संबंध होता है भगवान विष्णु से होता है। इस एकादशी पे भगवान विष्णु के वैकुंठनाथ स्वरूप के पूजन का विधान है, नंबर एक।
जी।
दूसरी बात, शब्द ही देख लीजिएगा, इंदिरा एकादशी इंद्र से संबंधित एकादशी है। तो ये जो एकादशी है ये स्वर्ग प्राप्त करवाती है।
जी।
जो पितृ नरक भोग रहे हैं उनको स्वर्ग में जाने का अवसर देती है। और इस एकादशी पे विशेष किया गया श्राद्ध और विशिष्ट भगवान वासुकीनाथ की पूजा, वैकुंठनाथ की पूजा जो है वो विशिष्ट फल देती है कि आपके पितरों को मोक्ष मिले और उन्हें स्वर्ग जो है उसमें स्थान प्राप्त हो।
जी। तो पंडित जी, ऐसा कहा जाता है कि इस दिन पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है, जैसा कि आपने अभी बताया।
जी। जी।
किस तरीके से पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है?
देखिए, पितृ दूर की पूजा स्वीकारते हैं, दूर से ही हमारा दिया हुआ भोग ले लेते हैं और सोलह का सोलह दिन के काल में वो प्रत्यक्ष हमारे पृथ्वी पर आते हैं।
जी।
और ये जो सोलह दिन हैं, इन सोलह दिनों में बेसिकली वो रस और तर्पण स्वीकारते हैं, हमारे मन का रस स्वीकारते हैं। देखिए, आप जो भोजन कुत्ते को खिला रहे हैं, कौवे को खिला रहे हैं, जो पंचबलि दे रहे हैं, क्या वो पितरों तक पहुंच रही है? जी हाँ, बिल्कुल पहुंच रही है, क्योंकि आपकी भावना है उसमें।
जी।
खास दिन क्या, ये दिन ऐसा है कि जब आप भगवान विष्णु के निमित्त और इंद्र के निमित्त वो श्राद्ध निकालते हैं और इस वजह से इंद्र प्रसन्न होकर आपके जो पितृ हैं उनको मोक्ष की प्राप्ति देते हैं, उनको स्वर्ग की प्राप्ति देते हैं। और एक साल के लिए कम से कम आपके जो पितृ हैं वो भागी हो जाते हैं स्वर्ग भोगने के लिए।
तो फ्रेंड्स, संयोग की बात ये भी है कि मंगल जो है वो राशि परिवर्तन करने जा रहा है, लेकिन इंदिरा एकादशी पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है हम पंडित जी से जानते हैं।
देखिए, बहुत विशेष प्रभाव है नेहा। मंगल जो है वो रक्त से संबंधित है और मंगल जो है वो कन्या राशि में जाना जा रहा है।
जी।
तो कन्या राशि जो है वो कन्याओं से संबंधित है। तो ये दिन बहुत खास हो जाता है उन पितरों के लिए जिनकी अगम मृत्यु हुई है, और स्पेशली वो आपके घर की कन्याएं या स्त्रियां जो मृत्यु को प्राप्त हो गई हैं और किसी एक्सीडेंट के कारण प्राप्त हुई हैं और अगम्य हैं, उनके लिए मोक्ष के लिए सर्वश्रेष्ठ दिन है ये।
जी। जी, तो पंडित जी ऐसा भी कहा कहा भी जाता है, ऐसा सुनने में भी आया है कि इस दिन पितरों को नरक से भी मुक्ति मिलती है।
बिल्कुल, देखिए इंद्र जो हैं वो स्वर्ग के स्वामी हैं और यम जो है वो नरक के स्वामी हैं।
जी बिल्कुल।
तो इस दिन आपका जो पितृ है, अगर एक साल तक, एक साल तक जब तक अगले इंदिरा एकादशी नहीं आती है तब तक आप अपने अगर पितरों के निमित्त आज का विशिष्ट श्राद्ध और व्रत कर लेंगे और कुछ छोटा सा उपाय कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपके पितृ को एक साल तक स्वर्ग प्राप्त होगा।
जी। जी, तो पंडित जी अभी आपने बात की व्रत की, तो इस दिन जो व्रत है वो किस तरीके से किया जाता है, क्या विधि है हमारे व्यूअर्स के लिए बता दीजिए।
देखिए, सबसे पहले सबसे पहले नया बताऊंगा, सुबह स्नान करने के बाद में भगवान वैकुंठनाथ जी के चित्र के आगे आप घी का दीपक जलाएंगे और इस दिन ध्यान रहे चावल का यूज निषिद्ध है, इसलिए श्राद्ध में भी इस दिन चावल नहीं चढ़ाए जाते, ना ही अन्न चढ़ाया जाता है। इस दिन विशिष्ट रूप का श्राद्ध किया जाता है और ये श्राद्ध जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार इसमें अन्न नहीं होता इस श्राद्ध में, तो इसलिए इस दिन जो प्रयोग में लाए जाने वाली चीज़ होती है वो होती है सावे के चावल, जिसको हम व्रत वाले चावल कहते हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
सिंघाड़ा इस दिन इस्तेमाल किया जाता है बहुत विशिष्ट रूप से और साथ बसात के अंदर संकल्प लिया जाता है और संकल्प जो लिया जाता है वो पुष्पों को हाथ में लेकर लिया जाता है। इस दिन अक्षत नहीं इस्तेमाल किए जाते, यानी कि चावल का इस्तेमाल निषिद्ध है।
जी।
और आप संकल्प लेते हैं भगवान वैकुंठनाथ के सामने, वैकुंठनाथ के सामने कि मैं अपने पितृ के निमित्त उनको स्वर्ग की प्राप्ति कराने के लिए ये आज का व्रत कर रहा हूँ, और विशिष्ट रूप से उस जल को वहीं छोड़ देते हैं।
जी।
और उसके बाद में एक सफ़ेद कपड़ा बिछाकर उस पर पितृयंत्र रखते हैं और भगवान वैकुंठनाथ का चित्र साथ में रखकर उनका विधि विधान से पूजन करते हैं।
जी।
और इसके बाद में इस दिन विशेष तौर पर गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ जरूर किया जाता है और छोटा सा हवन किया जाता है, जिसके अंदर सबसे पहले तीन आहुति जो खीर बनाई जाती है सावा चावल की, वो या आप जैसे कुट, कुट्टू के आटे की पूड़ी बनाते हैं। और इस दिन सब्जी भी ली जाती है, वो कच्चे केलों की ली जाती है। इस दिन विशिष्ट रूप से सब्जी जो बनाई जाती है वो कच्चे केलों की या आलू की बनाई जाती है, क्योंकि आलू का खाना आलू सब्जी में नहीं आता, वो व्रताहार है, फलाहार का माना जाता है, तो उनकी सब्जी बनती है।
जी।
लेकिन ध्यान रहे इस दिन सेंधे नमक का ही प्रयोग किया जाता है और अन्न का प्रयोग इस दिन नहीं किया जाता। कुछ लोग जैसे चावल चने वगैरह श्राद्ध में बनाते हैं तो आज वो निषिद्ध है, इस बात का ध्यान रखें।
जी। जी।
और उसके बाद शाम के समय एक छोटा सा ज़रूर उपाय करें पूजा के समय ही कि पितरों के निमित्त विशिष्ट रूप पर घी में, गाय के घी में थोड़ा सा इत्र मिलाकर एक दीपक करें और ग्यारहवें अध्याय का पाठ करें और उसके बाद में पितरों के जल से आरती उतारें और उस जल को जो है आप पक्षियों के पीने के पानी में डाल दें तो निश्चित रूप से उनका स्वर्गागमन होता है।
जी। जी, तो ये तो पंडित जी ने हमें बताया कि इस दिन इस व्रत पर हम क्या करें क्या ना करें। पंडित जी कहते हैं कि दान का बड़ा महत्व होता है, तो हमारे व्यूज़ के लिए बता दीजिए कि इस दिन क्या दान किया जाए कि पितरों को मोक्ष की प्राप्ति हो।
जी देखिए, वैसे तो सोना भी दान किया जाए पितरों के निमित्त तो कम है, लेकिन आप अपनी स्वेच्छा से इस दिन विशेष रूप से वस्त्र ज़रूर दान करें और सफ़ेद रंग के वस्त्र जो हैं उनका बहुत विशिष्ट प्रयोग है।
जी।
केलों का दान इस दिन, कदली फल का दान बहुत विशिष्ट रूप से प्रमुख माना गया है और साथ बसात के अंदर दूध का दान और चंदन का दान इस दिन ब्राह्मण को ज़रूर करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
नेहा जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
उम्मीद है आप सबको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की और भी जानकारियां हम आप तक लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।